चैजे स्री राम चैजे स्री राम अवदपुरी सोहं एई भाती प्रभु मिलन आई जनुराती अवदपुरी इस प्रकार सोबित हो रही है मानो प्रभु से मिलने आई हो आज देश के सश्षी प्रधान मंत्री आदनिय सी नरिंद्र मोदी जी का अयोध्या में आगमन होकर के नए भारत के एक नए अयोध्या का वह स्वयम लोकारपन करने के लिए आये हैं भाईो बेनो इस औसर पर आप सब की ओर से उत्तर प्रदेश वासियों की ओर से और देश और दुनिया भर के रामभक्तों की ओर से मैं आदनिय प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ मंजपर उपस्तेत आदनिय प्रधान मंत्री जी प्रदेश की मानने राज्यपाल आदनिया स्रीमती आनंदी वेन पटेल जी केंद्रिय रेल मंत्री मानने सी अस्वनी भैष्णों जी केंद्रिय नागरिक उड्डियन और इसपाद मंत्राले के मंत्री मानने सी जोटरादित्य सिंदिया जी जनरल वीके सिंग जी उत्तरप्रदेश सरकार में मेरे सयोगी उपमुख्य मंत्री तुए सी केसो परसाद मोर्या जी सी ब्रदेश पाठक जी मंत्री मंडल के मेरे सवी सयोगीगाण यहां के मान्य सांसत सी लल्लू सिंग्जे अन्य सवी सम्मानित जन प्रतनिदीगाण और उपस्तित भाईों और बहनों अवद पुरूई प्रभु आवद जानी भाई सकल सोभा के खानी प्रभु आ रहे हैं और बाईस जनवरी को आधनिय प्रधान मंत्री जी के ही करकमलों से प्रभु अपने भव्य मंदिर में विराजमान हो रहे हैं भाईोवेनों पान सो वर्सों कंतजार समाप्त होने जा रहा है प्रभु के आगमन के पहले प्रधान मंत्री जी का संकल्प था न अयोध्या को दुनिया की सुन्दर्तम नगरी की रूप में स्थापित करेंगे और भायो बेनो आज आपने देखा होगा जिस भव्यता के साथ प्रणान मंत्री जी का स्वागत अयोध्या वाश्यों ने किया है एक नए भारत की नए अयोध्या का दर्सनम सबको कराता है अयोध्या बेहत्रीन, फोर लेन, सिक्स लेन और एट लेन की कनेक्टिविटी, रोड कनेक्टिविटी से, रोड मार्ग से जुड़ा है इसका अधगाटन प्रणान मंत्री जी के करकमलों से भी ओने जा रहा है रेलवे स्टेशन के साथ साथ, बंदे भारत ट्रेन का सुभारंब और दो नई ट्रेन, अम्रित भारत के नाम पर आधणिये प्रणान मंत्री जी ने अयोध्या को सीतामनी से, प्रवराम की जनम भूमी से, माता सीता के प्रकटी करण के अस्तल पर जोडने के लिए इस वेलिय की कारिकरम को भी आज सुभारंब किया है, और साथ साथ, बगमान राम तो त्रेता में पुस्पग विमान से अयोध्या आये होंगे, आधप्रणान मंत्री जी ने इंटरनेशनल एयरपोर्ड का उपहार भी अयोध्या वास्यों को दे दिया है, इसका उधगाट प्रण करके प्रधान मंत्री जी यहां पर आये हैं, उत्तर प्रदेश के विकास और अयोध्या के विकास से जुड़ेवे हजारों करोड की इन प्रियोचनाओं के लिए, मैं उत्तर प्रदेश वास्यों की ओर से आधनिये प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से आभार व्यक्त करता हो उनका स्वागत करता हो अविनंदन करता हो वयोबेनो ये वही अयोध्या है जहां का नाम लेने में लोग संकोच करते थे आने की बात तो दूर एक निया रिकॉड भी बन गया है अयोध्या आने वाले सबसे अधिक समय तक आने वाले और सबसे अधिक बार आने वाले प्रधान मंत्री में भी मोदी जी का नाम आ गया है हर एक उसर पर जो उत्तरप्रदेश को अयोध्या जैसे बिरासत से जुड़ीवी नगरियों को एक नई पैचान दिला सके वाँ मोदी जी के करण संभा हो पाया है भायो वेनों और इसलिए आज प्रधान मंत्री जी 22 जन्वरी के पहले विकास से जुड़ीवी इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ीवी कनेक्टिविटी से जुड़ीवी अयोध्या को बेहतरीन स्विविधाओं से युक्त इन सभी स्विविधाओं से संपन्न कर रहे हैं तो इस कारिक्रम में हम सब का ये दाहित तो बनता है कि हम प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से स्वागत करें अविलंदन करें और मैं इस बात के लिए भी प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से आभार बेक्ते करता हूँ प्रभुराम से इस लोग का मिलन कराने वाले तरकाल दरसी रिसी मौरसी बालमीकी जी के नाम पर इस अंतराश्टिय हवाई अड़े का नाम प्रधान मंत्री जी ने किया है इसके लिए हम सब अभारी हैं क्योंकि रामयन को लौकिक रूप से हम सब तक पहुचाने वाले पहले रिसी मौरसी बालमीकी है उनके नाम से इस अंतराष्टिय एरपोर्ट का नाम करण भारत के अंदर भारत की प्रमपरा पर भारत की विरासत पर गौरब की अनभूती करने वाले हर नागरिक को गःऊप की अनभूती कराने वाला या छण होगा मैं आज की ये सौसर पर आदनिय प्रधान मंत्री जी का मंचासीन अपने सभी आगत अतितियों का और आप सभी का हिर्दे से स्वागत और अविनंदन करते वे आगामी समय के लिए हम सब अपने दाहितों का निर्वहन करने की तैयारी कर पाएंगे अयोध्या में 22 जन्वरी के बाद अयोध्या को अतिति देवो भवा का एक नया अन्भव देश और दुनिया को कराना है और इसके लिए हम सब पूरी तैयारी के साथ 22 जनवरी के एक कारिकरम में अतितियों के स्वागत के लिए उसी तत्परता से इसी जोस खरोस के साथ हम कारिकर पाएंगे इस अबिस्वाज के साथ मैं एक बार फिर से आप सब की ओर से प्रदेश वासियों की ओर से सभी राम भक्तों की ओर से आदनिय प्रधान मंतरी जी का हिरदे से स्वागत और अभिनंदन करता हूँ धन्यबाद जैहिं